स्वागत है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों ने बहुत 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 सारे रिस्पॉन्स मुझे भेजे स्ट्रेटजी के लिए, अभी भी मैसेज मेरे पास आ रहे हैं और मैंने आप लोगों को बहुत इंतजार कराया, लेकिन सरकार इंतजार का फल मीठा होता है और हम आ गए हैं आपके सामने स्ट्रेटजी लेकर, श्योर शॉट स्ट्रेटजी लेकर, ऐसा बोल सकता हूं, for September twenty twenty four C A foundation examination. जिस समय आपका मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उस समय ऑलरेडी सीए फाउंडेशन का पेपर नंबर टू लॉ का पेपर चल रहा होगा। मैं आप लोगों की स्ट्रेटेजी पहले ही तैयार कर चुका था, लगभग लगभग जो स्ट्रेटेजी मैंने प्लान की थी वैसा ही कुछ एग्जाम में हुआ, लेकिन मैं चाह रहा था कि एक बार वेट करूं क्योंकि नया सिलेबस है, नया पैटर्न ऑफ पेपर है, तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा रुकते हैं, पेपर का वेट करते हैं। जो मार्किंग स्कीम icai ने दी थी, क्या उसने उसी मार्किंग के हिसाब से एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे? तो मैंने कहा रुकेंगे, हमारे बच्चे भी रुक सकते हैं, अगर उनको हम कुछ अच्छा दे सकते हैं तीन चार दिन इंतजार करवाने के बाद, तो डेफिनेटली रुकना फायदेमंद है और एक्चुअली फायदेमंद रहा। तो सरकार, पेपर हो चुका है अकाउंट्स का, अभी लॉ का पेपर चल रहा है जिस समय मैं आपके सामने रिकॉर्डिंग कर रहा हूं। मैं आपके सामने अभी सिर्फ और सिर्फ अकाउंट्स की स्ट्रेटेजी लेकर आया हूं, क्योंकि पेपर नंबर टू होने के बाद हमें एक्चुअल पिक्चर पता पड़ेगी कि हाँ एग्जैक्टली हमको करना क्या है। तो अभी मैं आपके सामने सिर्फ अकाउंट्स की बात करूंगा और सिर्फ अकाउंट्स की बात करूंगा और ऐसी बात करूंगा कि अगर आपने उसको फॉलो कर लिया तो मैं आपको बहुत जिम्मेदारी से बोल रहा हूं, जिम्मेदारी से बोल रहा हूं कि आप में से एक भी बच्चा अकाउंट्स में किसी भी स्थिति में फेल तो नहीं हो सकता। हालांकि सीए करने वाले बच्चे जनरली अकाउंट्स में फेल होते भी नहीं है। चलिए, तो मैं थोड़ा सा अपना दायरा बढ़ा देता हूं और बोल देता हूं कि अगर आपने मुझे फॉलो किया, इज्जत से फॉलो किया, तो मैं आपको कमिट कर रहा हूं, गारंटी दे रहा हूं कि आपको कम से कम साठ मार्क्स पेपर नंबर वन अकाउंट्स में आएंगे। अब सर पेपर नंबर वन बड़े महत्वपूर्ण पड़ाव का सबसे पहला पेपर है। शायद यूं हाथ हिलें, बिना एक्टिंग करे भी हाथ हिल सकते हैं, इतनी ज़्यादा उस समय मतलब एंजाइटी रहती है, डर लगता है। और पेपर नंबर वन निकालना और अच्छे मार्क्स के साथ क्रैक करना बेहद इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हम जानते हैं कि सर इन चार पेपर्स में ज़्यादातर बच्चों को, मैं सारे बच्चों की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन ज़्यादातर बच्चों को पेपर नंबर टू या paper number three, paper number two आपका लॉ है और पेपर नंबर थ्री आपका मैथ्स है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है। इसमें किसी ना किसी बच्चे को, लगभग लगभग सब बच्चों को प्रॉब्लम आती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सर हम इन दो पेपर्स को आ, ऐसा नहीं बोल सकते कि यार ये हमारे लिए सत्तर नंबर देके जाएंगे या साठ नंबर देकर जाएंगे। तो जिम्मेदारी तो बहुत क्लियर है कि पेपर नंबर वन और पेपर नंबर फोर, ये दो पेपर मेरे एग्रीगेट को मेंटेन करने में मेरी हेल्प करेंगे, और पेपर नंबर टू और पेपर नंबर थ्री को मैं इस प्रकार प्लान करूंगा कि मैं आराम से उसमें एवरेज फिफ्टी मार्क्स लेके आ पाऊं मिनिमम।
पैंतालीस, अड़तालीस, पचास भी आते हैं तो मेरे ये दो पेपर, पेपर नंबर वन और फोर, इतना सपोर्ट कर दें कि मैं आराम से दो सौ के उस जादुई आंकड़े को पार कर सकूं। तो मालिक, पहला पेपर, बहुत सारा प्रेशर, बहुत सारा डर, एंजाइटी, और उन सब के साथ मेरा प्यारा प्यारा मासूम सा बच्चा जिसने अभी चार महीने पहले ट्वेल्थ के एग्जाम दिए हैं, जो पहली बार किसी इतने बड़े प्रोफेशनल पेपर को अपीयर करने जा रहा है। तो मुझे पता है कि डर तो लगता है, गला सबका सूखता है, लेकिन हमको माउंटेन ड्यू नहीं पीना है भाई साहब, हमारा काम उसके बिना भी चल जाएगा। तो हमारी जो प्लानिंग होगी मेरे बच्चों, C A foundation paper number one की, मैं आपके साथ paper number two, paper number three, paper number four सबकी प्लानिंग लेकर आऊंगा और ऐसी स्ट्रेटेजी लेकर आऊंगा कि आपने अगर मुझे फॉलो किया तो सितंबर अटेम्प्ट आपका निकलेगा, हर हाल में निकलेगा, कोई रोक नहीं सकता। ये ऐसा नहीं कि मैं बड़बोलेपन से बोल रहा हूं, एक्चुअली बीस साल टीचिंग को दे चुका हूं, चार साल मैंने खुद ने भी पढ़ाई करी सीए बनने के लिए, तो कुल मिला के ये चौबीस साल में सीए अनुभव प्रकाश जैन ने जो सीखा है वो इतना तो सीखा है कि हम पास कैसे हो सकते हैं आराम से, कितने मार्क्स कहाँ कहाँ से लेकर आ सकते हैं ताकि वो दो सौ का जादुई आंकड़ा छू लें। कोई बच्चा जो दो सौ से ढाई सौ के बीच चाह रहा है उसके लिए हमारे पास कुछ है, जिसने ढाई सौ से तीन सौ का टारगेट किया है, प्लान किया है, हमारे पास उसके लिए भी कुछ है। किसी ने अगर तीन सौ प्लस का टारगेट किया है तो हमारे पास उसके लिए भी है। पिछले बैच में करीबन साठ प्लस बच्चों के तीन सौ प्लस मार्क्स आए थे Vidhyoday पर, तो मतलब अपने पास कुछ रेसिपी है जिस रेसिपी का प्रयोग करके हम बहुत आराम से बहुत आराम से हम जो चाहें वो ला सकते हैं। तो सरकार करना क्या है? तो देखो, पहली बात तो समझ लो कि पेपर नंबर वन में डर लगता है, वास्तविकता है, और पेपर नंबर वन पास होना सबसे पहली प्रायोरिटी है, क्योंकि अगर मैं इस पेपर में पास हो जाता हूं और एग्रीगेट के वो पचास के आसपास नहीं रहता, मेरे पास स्कोप है अगले तीन पेपर में कि मैं कैसे भी करके मेहनत करके एन केन प्रकरण एग्रीगेट मेंटेन करवा लूं। लेकिन अगर आप पहले पेपर अच्छा नहीं कर पाए, चालीस नहीं ला पाए, और बाकी तीन पेपर में अगर आप नाइन्टी भी लेके आ गए हर सब्जेक्ट में, तो भी आप पास थोड़ी कहलाओगे। तो आपकी पहली प्रायोरिटी सीए फाउंडेशन के इस पहले पेपर में यह है कि आपको चालीस मार्क्स लाना है। जब चालीस मार्क्स आपके जेब में आ जाएं, आप इंश्योर कर लें, तो फिर आपकी अगली स्टेप होगी कि अब आप साठ के लिए टारगेट करेंगे, और जब साठ का टारगेट पूरा हो जाए तो अगला टारगेट आपका पचहत्तर टू अस्सी का होगा, और जब अस्सी कवर हो जाएंगे तब हम अगले अस्सी टू हंड्रेड की बात करेंगे। क्या सर हंड्रेड मार्क्स भी आ सकते हैं, पचासी, नब्बे, पचानवे मार्क्स भी आ सकते हैं? तो भैया मेरे बच्चों ने सीए इंटर में, मेरे बच्चों ने बोला है, बच्चे ने नहीं बोला, मेरे बच्चों ने सीए इंटर जैसे लेवल पर भी hundred out of hundred marks लाके दिए हैं। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, आते हैं, बहुत आराम से आते हैं। थोड़ी सी प्लानिंग और उस प्लानिंग का सही एग्जीक्यूशन, और फिर जो चाहोगे वो आपको मिलेगा।
इन चौबीस सालों के टोटल करियर में मैं आपको आज बहुत दृढ़ता से बोल सकता हूं, मैंने इन चौबीस सालों में कम से कम सौ अटेम्प्ट देख लिए हैं। करीबन करीबन पचास अटेम्प्ट सीए इंटर के, करीबन साठ अटेम्प्ट सीए फाउंडेशन जो अर्लियर सीपीटी होता था साल में तीन बार, जैसे अब वापस से तीन बार हो गया। तो मैंने करीबन सौ अटेम्प्ट देखे हैं icai के, सिर्फ फाउंडेशन और इंटर के। और इन अटेम्प्ट्स में जो ऑब्जर्वेशन हम लोगों ने की, उस ऑब्जर्वेशन के बेस पर मैं आपको कुछ दे सकता हूं ऐसा जिसके दम पर बहुत बहुत जिम्मेदारी से बोल रहा हूं, आप पक्का पचास साठ पैंसठ नंबर तक बहुत प्रेम से ला सकते हैं, सिर्फ अकाउंट्स अकाउंट्स में। कैसे लाएंगे सर वो बताओ। तो पहला काम तो आपको क्या करना है कि हमको इस पेपर में पास होना है। पास होने के लिए क्या करना पड़ेगा सर? तो पहले अपने आप को ये बोलना पड़ेगा कि सर मैं जब एग्जाम हॉल में बैठूंगा तो मैं पहले ही मिनट से सौ नंबर का पेपर कवर करने का प्लान लेकर नहीं चलूंगा। मेरा प्लान पहले मिनट में सौ नंबर कवर करने का टारगेट नहीं होना चाहिए। बहुत क्लियर हूं मैं, चाहे आप कितने भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी बच्चे हो तो भी नहीं होना चाहिए। आपको बहुत क्लियरली स्टेप बाय काम करना चाहिए। और पहला स्टेप ये है कि सर पहले घंटे में मैं मिनिमम बीस मार्क्स का पेपर लिखूंगा, मिनिमम बीस मार्क्स का पेपर लिखूंगा। क्योंकि अगर आपने पहले एक घंटे में मिनिमम बीस मार्क्स का पेपर लिख लिया तो डरने की बात नहीं है। ऐसा नहीं होता कि सर ट्वेंटी वन या ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री या सिक्सटी, बोले एक घंटे में बीस, तीन घंटे में साठ, आए चालीस, निपट गए। नहीं, ऐसा नहीं होता, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। पहले एक घंटे में आपके हाथ चलेंगे नहीं, कपेंगे, डर लगेगा। लेकिन जैसे जैसे पेपर आगे बढ़ना शुरू होगा आपका डर धीरे धीरे खत्म होता जाएगा, आपकी स्पीड भी बढ़ती जाएगी। तो मैं बहुत जिम्मेदारी से बोल रहा हूं, पहले एक घंटे में मिनिमम बीस, मैं मिनिमम बीस बोल रहा हूं। दूसरे घंटे में आप लेकर आए कम से कम तीस से पैंतीस का कवरेज, तीस का अपन मान लेते हैं लोअर साइड पे, तो बीस और तीस पचास, और लास्ट के एक घंटे में आप आराम से पैंतीस मार्क्स का कवर कर सकते हैं। सर लेकिन ये तो पचासी ही होते हैं। तो भैया पचासी कम नहीं होते हैं। अगर आपने इस पॉलिसी के साथ पेपर दिया तो यार पचासी में से अस्सी भी आते हैं। मैं आपके सामने एक उदाहरण बैठा हुआ हूं। मैंने सीए फाइनल में अपने तीन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स, एफआर जिसको आप अकाउंट्स बोलते हैं, एफएम और कॉस्ट, इन तीनों पेपर में कभी पचासी से ऊपर का पेपर अटेंड नहीं करा। ढाई घंटे में पेपर हो जाता तो भी नहीं करा, मुझे थ्योरी में कंटाला आता था। तो मैंने बहुत क्लियर रखा था कि यार मैं अस्सी का अटेंड कर लूंगा और ऐसा करूंगा कि सामने वाले एग्जामिनर को दस बार सोचना पड़े कि इसका एक नंबर कहां पे काटूं। और मेरे बच्चों के इसलिए सौ में से सौ भी आए हैं, क्योंकि मुझे पता है कि प्रैक्टिकल पेपर्स में अगर आपने शांतिपूर्वक हर चीज को लिखने से पहले एक बार अपने आप से पूछा कि मैं ये क्यों लिख रहा हूं, और फिर उसके बाद लिखा, तो बिलीव मी पचासी के पेपर में आपको अस्सी तक भी आ जाएंगे। और अगर आप सौ समेटने गए तो पहली बात तो तब भी सौ का पेपर अटेंड नहीं हो पाएगा, पेपर बहुत लेंदी आता है। जो अभी का पेपर आया उसको अगर मैं स्टैंडर्ड टाइम अलोकेट करूं तो that paper can be solved in two hundred ten minutes, which comes to तीन घंटे तीस मिनट। और आपको अटेंड कितने में करना है? तीन घंटे में। तो इसका मतलब क्लियर है कि नब्बे परसेंट बच्चों का पूरा पेपर अटेंड नहीं होगा, और नहीं भी करना है। icai के नाम से दस नंबर की लोबान चढ़ा दो भाई साहब कि icai तेरे नाम से दस नंबर दिए, नब्बे के अटेंड करूंगा, लेकिन नब्बे में से अस्सी लाऊंगा। ये पहली प्रायोरिटी होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। तो पहले एक घंटे में बीस, अगले अगले दूसरे घंटे में तीस और उसके अगले घंटे में पैंतीस। पचासी का अटेंड करा, आराम से अस्सी, पचहत्तर, सेवेंटी तक आ जाते हैं। अब सर पास कैसे होना है, हम पास कैसे होंगे? तो आप लोगों को मैं बता दूं कि icai ने जब नया सिलेबस लॉन्च हुआ था, अनाउंस हुआ था, तो बकायदा एक पूरी मार्किंग स्कीम बच्चों के साथ शेयर की थी। जो लेटेस्ट मार्किंग स्कीम उन्होंने शेयर की थी वो थी ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर की, और उन्होंने बोला था कि this marking scheme is applicable for May twenty four and subsequent exam till further changes are made. यहां पे पूरी आपकी स्ट्रेटेजी छुपी हुई है, पूरी स्ट्रेटेजी। अगर आपने इस मार्किंग स्कीम को समझ लिया और उसके अकॉर्डिंगली काम किया तो आपका काम हो गया, और नहीं किया तो आपके काम लग गए। अब देखो आप ध्यान से, paper number one section one था, मतलब chapter number one section one था, जिसमें five to ten percent marks उन्होंने बोले हैं हम पूछेंगे। जो सेकंड सेगमेंट है जिसमें आपके पांच चैप्टर आते हैं, accounting process, B R S, inventory, depreciation और बिल्स ऑफ एक्सचेंज। ये पांच चैप्टर्स के लिए icai कहता है कि हम thirty to thirty five percent का वेटेज देंगे। पहली बात तो sir thirty to thirty five percent का मतलब क्या, सौ का तीस परसेंट और सौ का पैंतीस परसेंट, यानी तीस से लेके पैंतीस के बीच में ये पांच चैप्टर्स आएंगे। तो आंसर है नहीं, एब्सोल्युटली नहीं। पेपर आपका आता है एक सौ पच्चीस मार्क्स का, ठीक है, एक सौ पच्चीस मार्क्स के पेपर का तीस परसेंट करीबन छत्तीस मार्क्स होते हैं और पैंतीस परसेंट जाता है करीबन तिरतालीस मार्क्स पर। यानी icai ने यह कहा कि मालिक हम आपसे इस सेकंड सेक्शन से पैंतीस छत्तीस से लेकर बयालीस मार्क्स के क्वेश्चंस पूछेंगे। आपको समझ में आ रहा है? आपने इस सेक्शन को अच्छे से कर लिया तो आप पास हो जाते हैं।
कहाँ है एन पी ओ, कहाँ है सिंगल एंट्री, कहाँ आएगा final account, partnership, company account, सब साइड में। सिर्फ सेक्शन टू से आप पास हो सकते हैं। और सेक्शन टू के चैप्टर्स कौन से हैं? Accounting process. Accounting process में क्या है sir? Journal entry, subsidiary books, ledger, trial balance, rectification of error. Ledger से क्वेश्चन नहीं आते तो क्वेश्चन बन सकते हैं journal entry. Journal entry C A का बच्चा, और क्या चाहिए, भगवान से मिलोगे। ट्रायल बैलेंस, सब्सिडरी बुक और रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर। दूसरा सेगमेंट है बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट। तीसरा आता है इन्वेंट्री, चौथा आता है डेप्रिसिएशन और पांचवा आता है bills of exchange and promissory note. मैं आप लोगों को बता दूं, पिछले दस बारह अटेम्प्ट में, दस बारह अटेम्प्ट, जिम्मेदारी से बोल रहा हूं, दस बारह अटेम्प्ट में दो चैप्टर से मिनिमम पंद्रह, मैक्सिमम सत्रह अठारह मार्क्स तक के क्वेश्चन आते हैं। कौन से हैं सर दो चैप्टर्स? एक चैप्टर है आपका रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर और दूसरा है बी आर एस। ये सेट है, this the set. यहां से आपको पांच और यहां से दस, या फिर उल्टा हो जाए, यहां से पांच, यहां से दस, ये हो सकता है यहां से बारह, यहां से छह। इस अटेम्प्ट में बारह मार्क्स का रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर और छह मार्क्स का, हाँ पांच मार्क्स का आपका बी आर एस आया था। तो बारह मार्क्स का प्रैक्टिकल प्लस टू मार्क्स का ट्रू फॉल्स, यानी फोर्टीन प्लस फाइव। बोलो बॉस, कौन बोलता है सीए फाउंडेशन अकाउंट्स पेपर निकालना टफ है? तबीयत से प्लानिंग करके तो देखो। C A foundation, C A inter is all about planning and its perfect execution. आप भले ही एवरेज बच्चे हो, मेरी क्लासेस में पचास पचास साठ साठ परसेंट रिजल्ट आता है बॉस सीए फाउंडेशन और सीए इंटर में। कैसे आ जाता है? क्या हम कुछ बहुत अलग पढ़ा रहे हैं? नहीं भाई, पंद्रह बीस साल पढ़ाने के बाद कोई भी टीचर के पास इतनी स्किल्स आ जाएंगी कि वो बढ़िया आराम से सब बढ़िया पढ़ा देगा। तो सारे टीचर बढ़िया पढ़ा रहे हैं, सब बढ़िया पढ़ाते हैं, लेकिन सीए इंस्टीट्यूट का रिजल्ट तो वही बाईस तेईस चौबीस परसेंट आता है। क्यों आता है भाई सब? क्योंकि सर पढ़ना और एग्जाम लिखना ये दोनों अलग अलग चीजें हैं, इसे मर्ज मत करना। पढ़ना इसलिए क्योंकि हम चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने जा रहे हैं। चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नॉलेज होना चाहिए, ताकि कल वो अपने कंपनी में जहां पर वो जॉब करने वाला है, या क्लाइंट्स को जब अगर वो प्रैक्टिस करने वाला है, या बिजनेस में, वो अपनी इस नॉलेज को अप्लाई कर सके या करवा सके। एग्जाम लिखना is totally different from getting the knowledge. Knowledge लो, पूरी लो, परफेक्ट लो, लेकिन जिस दिन पेपर लिखने की बारी आएगी तो थोड़े से प्लानिंग के साथ उतरो, स्ट्रेटेजी बनाओ। स्ट्रेटेजी बना के मैं दे रहा हूं, आप बस प्रॉमिस करो कि आप इसको फॉलो करोगे। कमेंट सेक्शन में आपको फॉलो करने का प्रॉमिस करना है।
मैं आपको प्रॉमिस कर रहा हूं, गारंटी दे रहा हूं, वचन दे रहा हूं, आपको मैं निराश नहीं होने दूंगा अगर आपने ब्लाइंडली आंख बंद करके मुझे फॉलो किया। ये मेरे इक्कीस साल की टीचिंग एक्सपीरियंस का निचोड़ है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। तो सर सिर्फ इन दो चैप्टर से आप अठारह से बीस नंबर निकाल सकते हैं। हमारे chapter number two accounting process से इस पूरे सेगमेंट में जिसमें पांच चैप्टर्स हैं, कितने मार्क्स देना है? छत्तीस से तैंतालीस। सोचो जरा, केवल इस चैप्टर से अकाउंटिंग प्रोसेस जिसमें क्या आता है, जनरल, सब्सिडरी बुक, लेजर का एग्जाम में नहीं आता, ट्रायल बैलेंस और रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, चार यूनिट है। कितने मार्क्स का पेपर आना चाहिए यहां से, कुल कितने का आना चाहिए सोचो ना, दस, पंद्रह, बीस। You will be shocked, amazed to know कि सर सिर्फ सिर्फ और सिर्फ चैप्टर नंबर टू से सत्ताईस मार्क्स, सत्ताईस मार्क्स के क्वेश्चन आए थे। सत्ताईस का ब्रेकअप क्या था सर? तो आ जाओ सर, ब्रेकअप था पांच नंबर सब्सिडरी बुक्स के, five marks for subsidiary books, four marks for general entries, twelve marks for rectification of error and six marks for true false. अब आप बताओ यार, ये वो चैप्टर है जो तुम इलेवेंथ से पढ़ना स्टार्ट किए थे, तुम्हारी अकाउंट्स की ए बी सी डी का खा गा सब यही है। यहां से आप क्यों क्यों पच्चीस नंबर कम से कम क्रैक नहीं कर सकते? ये तो अपना फोर्टे है ना यार, ये तो वो है जो हम बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं। सर हमारा बेसिक कम जब कमजोर था, हमने इलेवेंथ में उतनी अच्छी मेहनत नहीं करी थी, कोई दिक्कत नहीं है। अब तुम जिस स्टेज पे खड़े हो उस स्टेज पे तुम्हारा मेंटल लेवल, तुम्हारा इंटेलेक्चुअल लेवल बढ़ चुका है। अब अगर तुम जनरल एंट्री पढ़ोगे बहुत आसानी से आ जाएगी, तुम अगर अब ट्रायल बैलेंस पढ़ोगे बहुत प्रेम से बन जाएगा, सब्सिडरी बुक्स तुम्हारे लिए बहुत आसान हो जाएगी। तबीयत से एक बार मेहनत करके तो देखो यारो, मजा आ जाएगा। तो सर वो सारे बच्चे, चाहे एवरेज हो, चाहे अबव एवरेज हो, चाहे ब्रिलियंट हो, जो दो सौ से ढाई सौ के बीच में स्ट्रगल कर रहा है, जो ढाई सौ से तीन सौ चाहता है या जो तीन सौ से ऊपर चाहता है, आज पहली बार कसम खा ले कि सर मुझे मुझे इस चैप्टर नंबर टू से किसी भी हालत में, किसी भी हालत में जो पच्चीस नंबर का पोर्शन है वो अच्छे से अच्छे से करना है। दो बार करो, तीन बार करो, चार बार करो, पांच बार करो। और मुझे ये बहुत बहुत मतलब भरोसा है कि अगर आप ध्यान से देखें तो यार इस चैप्टर को करने में कोई बहुत ज़्यादा समय लगेगा नहीं। आप देखो, अगर आप ट्रायल बैलेंस की बात करें तो दो घंटे में ट्रायल बैलेंस के कम से कम पांच से छह क्वेश्चन हो जाएंगे। और कुछ मत करो, मॉड्यूल में फोकस रहो, आर टी पी कर लो, इससे तो कुछ नहीं करना। सबसे जनरल एंट्री में पहली बात तो टाइम लगना चाहिए, फिर भी एक घंटा मान लेते हैं। सब्सिडरी बुक्स में आपने दो घंटे दे दिए।
और रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर में आपने छह घंटे दे दिए, यानी कुल मिला के छह, दो, आठ, दो, दस और ग्यारह, इलेवन आवर्स में आप पच्चीस नंबर लेकर आ सकते हैं। तो कसम खाओ कि सर सबसे पहला टारगेट, सबसे पहला टारगेट क्या होगा आपका? चैप्टर नंबर टू को घोट लेना है, मॉड्यूल चार्ट मारना है, R T P पास पेपर एम टी पी कर डालना है। आपको जानकारी के लिए बता दूं, थोड़े से प्लानिंग से खेलना। रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर में पच्चीस पॉइंट के बाद छब्बीसवां पॉइंट नहीं होगा भाई साहब। आप पूरे क्वेश्चन पढ़ो, हर क्वेश्चन में जो पॉइंट लिखे हैं वो एक पेज पे लिख लो। जब आप सारे क्वेश्चनों को घुमा लोगे तो आपको पता पड़ेगा कि रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर चैप्टर में जितने क्वेश्चन आज तक बने या बनेंगे या बन सकते हैं, उसमें इन पच्चीस पॉइंट के बाहर एक छब्बीसवां पॉइंट नहीं हो सकता। उन पच्चीस पॉइंट को रट मारो, घोट दो, प्रैक्टिस करो उनकी। हमारा फोकस क्या होता है? क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन करेंगे। अरे आपने बीस क्वेश्चन लगाए, बीस क्वेश्चन में पंद्रह पॉइंट ऐसे हैं जो हर क्वेश्चन में कॉमन है। आप उन पच्चीस पॉइंट पे फोकस करो। पच्चीस पॉइंट फोकस कर लिया तो कोई सा भी क्वेश्चन आ जाए आप कर लोगे। तो सर ग्यारह घंटे चैप्टर नंबर टू और आपके पच्चीस marks minimum covered. Section two, section number two कौन कौन से चैप्टर थे? पांच। Accounting process, B R S, inventory, depreciation और बिल्स ऑफ एक्सचेंज। ये पांच चैप्टर से मई चौबीस अटेम्प्ट में कितने मार्क्स के क्वेश्चन आए होंगे सोचो जरा। icai ने बोला था कि हम पैंतीस से बयालीस के बीच में पूछेंगे। आपको icai ने सैंतालीस मार्क्स, सैंतालीस मार्क्स बॉस, सैंतालीस मार्क्स सिर्फ इन पांच चैप्टर्स ने दिए हैं। यानी मैं अगर आपको सिंपल इतना बोलूं, जितने एवरेज बच्चे, बिलो एवरेज बच्चे जो स्ट्रगल करते हैं अकाउंट्स में, कसम खा लो कि अब सबसे पहले इन पांच चैप्टर्स, सिर्फ पांच चैप्टर्स पे पूरी जान लगा देंगे, पूरी जान लगा देंगे। अगर आपने इन पांच चैप्टर्स को दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार कर लिया तो पास तो आप सिर्फ पांच चैप्टर से हो जाओगे। कहाँ है एन पी ओ? सर डर लगता है एन पी ओ से, सर पार्टनरशिप से फुटफुट होती है, सर पता नहीं कंपनी अकाउंट में रिडेम्पशन डिबेंचर में क्या बोलते समझ में नहीं आता। अरे बोलने दो उनको जो बोलना है। अगर पहली प्रायोरिटी पास होना है तो सिर्फ पास होने के लिए पांच चैप्टर्स आपकी पूरी हेल्प कर देंगे। करो ना इसको चार बार, करो ना इसको पांच बार, पांच बार अगर आपने पांच चैप्टर कर लिए तो विश्वास मानो यार मेरे दोस्तों, अकाउंट्स में पास हो गए। बी आर एस से आपका पांच नंबर का क्वेश्चन इस बार आया था। ये मेरा एक्सपेक्टेशन है कि अब आपका क्या स्टेटस रहेगा इस अगले पेपर में, मैं आपको बताता हूं जो मेरी एक्सपेक्टेशन बोलती है। सर बिल्स ऑफ एक्सचेंज से सिर्फ दो नंबर का ट्रू फॉल्स आया था, तो मेरी गणित ये कहती है कि इस बार हालांकि I C A I is most unpredictable institution, लेकिन फिर भी बीस सालों में जो समझा उससे ही समझ में आता है कि बिल्स ऑफ एक्सचेंज लगभग लगभग हर दो तीन अटेम्प्ट में एक बार आ जाता है और दस नंबर तक के लिए आता है। मैंने आपको आठ नंबर डाले। इस बिल्स ऑफ एक्सचेंज में आप बताओ होता क्या है। एग्जाम में ये तो नहीं आएगा कि बिल्स ऑफ एक्सचेंज को डिफाइन करो, प्रोमिसरी नोट को डिफाइन करो। ये थियरी पढ़ के आपका दो नंबर का ट्रू फॉल्स आ जाएगा, जैसे इस बार भी आया। फिर इसके बाद प्रैक्टिकल के नाम पे क्या आएगा सर? प्रैक्टिकल के नाम पे आएगा आपका retirement of bill, renewal of bill, insolvency of debtor, और सबकी सबसे important point that is accommodation bill. तो एकोमोडेशन बिल सबसे इंपॉर्टेंट है, जो सबसे ज्यादा चांसेस है आने के। आप अगर ध्यान से देखें तो पूरा बी आर एस में तीन घंटे में आप वो पूरा पोर्शन कवर कर लोगे, और थ्री आवर्स अगर आपने एकोमोडेशन बिल को दे दिए। आप बताओ एकोमोडेशन बिल में दो ही तो पैटर्न है, उन दो पैटर्न के चार क्वेश्चनों को रट मारो। ए ने बी पे बिल लिखा, बी ने एक्सेप्ट करा, ए ने बिल बैंक को भेज दिया, बैंक से पैसे ले आया, उस पैसे में कुछ पैसे तुमने बी को दे दिए, जिस अनुपात में तुमने पैसे शेयर करे उसी अनुपात में तुम शेयर कर लो ये डिस्काउंटिंग चार्जेस। ड्यू डेट पर बी बैंक को पेमेंट करेगा तो ए बी को पैसे भेजने वाला है अपने हिस्से के, लेकिन ए के पास पैसे नहीं है तो इस बार बी ए पर एक बिल लिखेगा, बड़े अमाउंट का लिखेगा, उसमें से ए से जितना पैसा लेना था वो काट लेगा, कुछ उसको खुद को रखने थे और कुछ ए को चाहिए थे। ये तो क्वेश्चन है। और बाद में बाद में ए इंस्टॉलमेंट हो जाएगा। यही तो क्वेश्चन है, और कौन सा क्वेश्चन है? अकोमोडेशन में मतलब यही तीन क्वेश्चन कर लो, चौथा क्वेश्चन की जरूरत ही नहीं है। तीन क्वेश्चन, चौथे की जरूरत ही नहीं है। तो एट मार्क्स का आपका यहां से आएगा। डेप्रिसिएशन फाइव मार्क्स के लिए कम से कम आना चाहिए, क्योंकि इस बार एट का आ गया। इन्वेंट्री से एट मार्क्स का क्वेश्चन बनेगा, और मेरी गट फीलिंग बोलती है कि सर आपका बी आर एस इस बार दस का आएगा और अकाउंटिंग प्रोसेस से कम से कम कम से कम आपको बाईस नंबर आने वाले हैं। तो सर मेरी गट फीलिंग ये बोलती है, गट फीलिंग ऐसी तुक्के से नहीं बोल रहा कि चलो पाँच हज़ार पाँच हज़ार, नहीं, इक्कीस साल के एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ। तो सर बाईस, तीस, चालीस, पैंतालीस, आठ तिरपन, बाईस, दस बत्तीस, आठ चालीस, तिरपन, तिरपन में से आपके सामने एग्जाम में कम से कम पैंतालीस मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, कम से कम पैंतालीस मार्क्स का आएगा। तो मेरे बहुत सारे बच्चों जिनको अकाउंट से डर लगता है, जिनके कॉन्सेप्ट अच्छे नहीं बने हैं, वो कृपया करके समझ लें कि सबसे पहले आपको ये पांच चैप्टर्स अच्छे करना है, और सबसे पहले उसमें क्या पढ़ना है, chapter number two accounting process. कितना टाइम लगेगा? तो सर ग्यारह घंटे आप अकाउंटिंग प्रोसेस में दे सकते हैं, पांच घंटे आपने देने हैं बी आर एस को, इन्वेंट्री में करीबन पाँच घंटे लगेंगे। इस पाँच घंटे में तीन घंटे में पूरा इन्वेंट्री हो जाएगा और दो घंटे देना इन्वेंट्री टेकिंग के लिए। वही इकतीस मार्च ईयर एंड था, दस अप्रैल को वैल्यूएशन किया या तेईस मार्च को वैल्यूएशन किया, इसमें कुल मिला के दस पॉइंट है। दस पॉइंट, माल बेचा, माल खरीदा, माल ट्रांसफर किया, कंसाइनमेंट पे दिया, अप्रूवल पे भेजा, अप्रूवल से वापस आ गया, कंसाइनी से वापस आ गया, दस पॉइंट। ग्यारहवां पॉइंट नहीं है। रट मारो ना कि यार ये दस पॉइंट होते हैं, अगर इकतीस से पहले वैल्यूएशन किया तो ये करेंगे और इकतीस के बाद वैल्यूएशन किया तो उसका उल्टा करेंगे। खत्म खत्म, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सर, वो रिटेल इन्वेंट्री मेथड। हमारे पास कॉस्ट है ओपनिंग स्टॉक की और परचेज की, और इधर हमारे पास सेल्स है और क्लोजिंग स्टॉक सेलिंग प्राइस पे है। तो पहले जी पी रेशो निकाला, उस जी पी रेशो को अप्लाई कर दिया closing stock at selling price पर, तो आपकी कॉस्ट आ गई। तीन बार क्वेश्चन आ चुका है और पांच बार आ चुका है कौन सा, इन्वेंट्री टेकिंग का। तो बचता क्या है इन्वेंट्री चैप्टर में? फिर बचता है सर थियरी क्वेश्चन। थियरी में क्या आता है? तो सर एक परपेचुअल और पीरियोडिक इन्वेंट्री सिस्टम। दूसरा क्वेश्चन इन्वेंट्री की कॉस्ट में क्या क्या शामिल नहीं करना है। फिर इसके अलावा एक तीसरा प्रैक्टिकल बनता है फीफो लीफो वाला, स्टोर लेजर। That's it. इसके अलावा कुछ है नहीं इस चैप्टर में। इसके अलावा इस चैप्टर में कुछ है ही नहीं। मैक्सिमम पांच घंटे, डेप्रिसिएशन छह घंटे, छह घंटे में भी छह क्वेश्चन। कौन कौन से सर? दस कारें ली, दस बस ले ली, दस ट्रक ले लिए, डेढ़ साल चलाया, उसमें से एक निपट गया, उसके लिए इंश्योरेंस क्लेम मिल गया, उसी दिन एक नया ट्रक ले आए और फिर सर ग्यारह दस ट्रक हमारे पास वापस से हो गए। एक क्वेश्चन ही था। एक बारह लाख की मशीन थी, उसका एक टुकड़ा था जिसकी कॉस्ट एक लाख बीस हजार थी दो साल पहले, आज उसे पैंतालीस हजार में बेचा। अब ये तीन बार आ चुका है एग्जाम में। मई चौबीस में यही क्वेश्चन आया था एट मार्क्स के लिए, एट मार्क्स के लिए मई चौबीस में ये क्वेश्चन आया था, जिसमें मैंने करवाया था, जिस सीरीज में मैंने ये क्वेश्चन करवाया था। तो सर डेप्रिसिएशन आप आराम से छह घंटे और बिल्स ऑफ एक्सचेंज आपका पांच घंटे, टोटल कितना होता है सर बताइए? तो sir eleven, five sixteen, sixteen, six twenty two और टेन। सर ये पूरा chapter five two six two two six आपका थर्टी फाइव आवर्स मैक्सिमम दे दो इसको, आप अकाउंट्स में पास हो गए। सिर्फ थर्टी फाइव आवर्स दे दो इनको पहले अच्छे से फर्स्ट रिवीजन में, आपकी नैया तर गई। अब इसके बाद क्या करना है सर? ये तो हम हो गए पास। अब पास होने के बाद अगली जिम्मेदारी साठ लाने की है। क्यों? क्योंकि एग्रीगेट अकाउंट्स ही तो बनेगा। अकाउंट्स में से पास होने से काम नहीं चलेगा, अकाउंट्स में एग्रीगेट चाहिए और एग्रीगेट में एक अकाउंट्स और एक इको है, यही आपकी नैया पार लगाने वाले हैं। तो अब अगला लॉट आता है आपका कंपनी अकाउंट। सरकार कंपनी अकाउंट चैप्टर से icai ने बोला था कि हम करीबन पंद्रह से बीस परसेंट मार्क्स पूछेंगे। एक सौ पच्चीस मार्क्स का पेपर लाए, एक सौ पच्चीस मार्क्स के पेपर का बीस परसेंट एग्जैक्टली पच्चीस नंबर होता है और एग्जाम में एग्जैक्टली पच्चीस मार्क्स के क्वेश्चन आए हैं।
सर इस पूरे चैप्टर में कुल मिला के चार यूनिट्स हैं। आपकी पहली यूनिट है इश्यू ऑफ शेयर्स, दूसरी है आपकी redemption of preference shares capital, तीसरी है आपकी रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर्स और चौथी है बोनस एंड राइट इश्यू। सरकार अभी वाले अटेम्प्ट में पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन आया था रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स का और दस का आया था बोनस का। सर ये तीनों चैप्टर आज से पहले सीए इंटर में हुआ करते थे और सर मैं बहुत जिम्मेदारी से बोल रहा हूं क्योंकि पिछले बीस इक्कीस साल से, मतलब इक्कीस साल चल रहा है मुझे पढ़ाते हुए, ये तीन चैप्टर के क्वेश्चंस की संख्या बड़ी लिमिटेड है, बड़ी लिमिटेड है। फिर सुन लो, बहुत लिमिटेड क्वेश्चंस है। आपके मॉड्यूल में रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स के जो छह इलस्ट्रेशन हैं आप उनको रट मारो। अगर एग्जाम में कोई क्वेश्चन आएगा तो वो उन्हीं छह इलस्ट्रेशन में से एक होगा। अमाउंट चेंज कर देंगे, नाम चेंज कर देंगे, एक आध पैराग्राफ ऊपर नीचे कर देंगे, लेकिन उन छह के बाहर कुछ नहीं आ सकता, गारंटी दे रहा हूं, कुछ नहीं आ सकता। करो अच्छे से। हालांकि मेरी गट फीलिंग जो बोलती है वो ये है कि इस बार आपके एग्जाम में रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर और इश्यू ऑफ शेयर से क्वेश्चन आएगा। इश्यू ऑफ शेयर से आपके सामने जो क्वेश्चन आएगा वो लगभग पंद्रह मार्क्स का होगा और रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर से जो क्वेश्चन आएगा वो दस का आएगा। हालांकि करना आपको ये चारों है क्योंकि चारों बड़े आसान है। ये तो पूरा की पूरा वही है जो आपने ट्वेल्थ में पढ़ा था। ट्वेल्थ का लेवल और सीए फाउंडेशन का लेवल इस चैप्टर का hundred percent hundred percent same है, हंड्रेड परसेंट सेम है। यहां पर आपने अगर टाइम अलोकेशन करना है तो टाइम अलोकेशन कुछ इस प्रकार होगा कि इश्यू ऑफ शेयर को आप छह से छह घंटे बहुत दे दें, बहुत है। तीन से चार घंटे आप रिडम्पशन प्रोविजन को दें। डिबेंचर में करीबन तीन से चार घंटे लगेंगे और बोनस एंड राइट इशू में एक घंटा मैक्सिमम दो घंटे लगेंगे। तो दो चार छह चार दस और छह सोलह, सोलह से बीस घंटे आपने देना है किसके लिए? कंपनी अकाउंट के लिए। सिर्फ ये दो चैप्टर आपको कितने मार्क्स दे रहे हैं पता है? Forty five plus twenty five, seventy marks. अरे फेंक दो सब एक तरफ, ये सत्तर मार्क्स लाओ पहले, लाओ ये सत्तर। पिछले जितने अटेम्प्ट से सीए फाउंडेशन देख रहा हूं, ऐसा कोई अटेम्प्ट नहीं देखा, ऐसा कोई अटेम्प्ट नहीं देखा, फिर से बोल रहा हूं, कोई अटेम्प्ट नहीं देखा जहां पे इन दो सेगमेंट से मिनिमम सिक्सटी मैक्सिमम सेवेंटी का क्वेश्चन ना आया हो। मिनिमम सिक्सटी मैक्सिमम सेवेंटी हो गए भाई साहब आप पास। क्यों अपना समय सब जगह डाल रहे हो? सब जगह मत डालो, अपना पूरा पावर इन दो सेगमेंट पे इकट्ठा कर लो। कौन कौन से? पैंतालीस नंबर का सेक्शन टू और ये हो गया आपका सेक्शन फाइव कंपनी अकाउंट, खत्म। आप इसमें से ही साठ नंबर ला सकते हैं। और मैं बहुत जिम्मेदारी से बोल रहा हूं यार मेरे बच्चों, अगर आप पेपर में सौ का अटेंड करने जाओगे तो पहली बात तो अटेंड नहीं होगा, अटेंड नहीं होगा तो डिप्रेशन आएगा, दिमाग चलना बंद हो जाएगा, आती हुई चीज़ें नहीं बनेंगी। और सौ का अटेंड करने जाओगे पैंतालीस पचास में स्ट्रगल करोगे। पहले मिनट से क्लियर रखना कि बॉस मुझे तो मैक्सिमम पचासी टू नब्बे करना है। आपका पचासी टू नब्बे बड़े प्रेम से अटेंड हो जाएगा और आपके उसमें पिछहत्तर आ जाएंगे। यानी सौ का करने गए, अटेंड हुआ नहीं और पचास भी नहीं आए, और पहले से क्लियर कर लिया था कि पिचासी अस्सी पिचासी का करना है, सत्तर आ जाएंगे। तो कौन सा सौदा अच्छा लग रहा है वो देख लो। ये पहले आपको करना है। अगर आप बिलो एवरेज हैं तो पहले वाले पार्ट पैंतालीस नंबर का वो करना है, फिर सेकंड सेक्शन ये करना है। अब इसके बाद क्या करना है सर आप वो बताओ। इसके बाद आपको जाना है चैप्टर नंबर वन पे। क्या आप बात कर रहे हो सर? हाँ, चैप्टर नंबर वन आपके अटेम्प्ट में हर बार छह नंबर का आता है, हर बार छह नंबर का आता है। क्या है सर इस चैप्टर में? इस चैप्टर में है आपका सर इंट्रोडक्शन टू अकाउंट्स। फिर उसके बाद क्या है, तो उसके बाद है sir accounting concepts, principles and convention, वही going concern, separate legal entity, money measurement, dual aspect आता है अपने को। फिर उसके बाद differentiation between capital expenditure, revenue expenditure and deferred revenue expenditure, फिर कैपिटल रिसिप्ट, रेवेन्यू रिसिप्ट, फिर अकाउंटिंग पॉलिसी। बस आपने इतना ही पढ़ना है। और मैक्सिमम अगर आप पढ़ने गए तो आप बस ऊपर ऊपर से पहले दो पेज पढ़ लेना कि एएस क्या होते हैं, इसके अलावा कुछ मत पढ़ना। यहां से आपको छह नंबर मिलेंगे, ये हो जाते हैं आपके छिहत्तर मार्क्स, छिहत्तर, छिहत्तर, ठीक है। इसको करने के बाद इसमें जाएंगे आपके पांच घंटे, फाइव आवर्स मैक्सिमम। तो यहां पे आपके फाइव आवर्स हो गए, तो five plus thirty five forty, forty plus twenty, sixty hours. पहले ये साठ आवर्स दे दो, इतना करो, दो बार करो, तीन बार करो, यानी आप ये मान के चलना कि आपको ये वाला पोर्शन कम से कम चार बार करना है, ये वाला पोर्शन तीन बार करना है, ये वाला पोर्शन आप दो बार भी करोगे तो बहुत है। इतना करने के बाद जब आप ये इंश्योर कर लें कि अब मेरे पिछहत्तर नंबर हो गए, एग्जेम्पशन आ गई, अब मैं जाऊंगा अगले सेगमेंट पे। तो अगला सेगमेंट आप पर डिपेंड करता है। एक सेक्शन है ये और एक सेक्शन है ये, पार्टनरशिप एक सेक्शन है और एक सेक्शन है एन पी ओ, फाइनल अकाउंट और सिंगल एंट्री का। अगर आप ट्वेल्थ में पार्टनरशिप पे अच्छा समय दिए हैं, जो जनरली सारे बच्चे देते हैं दो से ढाई महीने तीन महीने तक, तो आपने पार्टनरशिप खूब अच्छे से पढ़ा है। और सर आपको बता दूं, कुल मिला के पिछले तेरह अटेम्प्टों में सिर्फ तीन अटेम्प्ट ऐसे थे जब पेपर ट्वेल्थ के लेवल से ऊपर आया था। दस अटेम्प्ट में जो क्वेश्चन आया था वो बिल्कुल उसी लेवल का था जिस लेवल के क्वेश्चंस आपने ट्वेल्थ बोर्ड में पार्टनरशिप चैप्टर में करे थे। विश्वास मानिए ऐसा था।
आपके इस पार्टनरशिप में अगर हम बात करें तो पार्टनरशिप में आपके सामने थोड़ा सा लेंदी हो रहा है, लेकिन सर मुझे आपको एक स्ट्रेटेजी देना है। आपने बड़े भरोसे से मुझे एक मैसेज दिया था कि सर मुझे स्ट्रेटेजी चाहिए, और मैं बिल्कुल जिम्मेदारी से आपको वो स्ट्रेटेजी दे रहा हूं, ये मानते हुए कि आप एक्चुअली उसको फॉलो करोगे और फॉलो करके seventy sixty marks minimum maths accounts में लेकर आओगे। तो सर मुझे पता है कि थोड़ा सा लेंदी हो रहा है, लेकिन ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, तो अंत तक तो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो सर आपके चार पोर्शन है, एक है बेसिक्स, बेसिक्स में गुडविल भी आ गया, फिर आता है एडमिशन, फिर आता है रिटायरमेंट, फिर आता है डेथ और फिर आता है डिसोल्यूशन। डिसोल्यूशन में दो तरह के डिसोल्यूशन है, एक इमीडिएट डिसोल्यूशन है और एक ग्रेजुअल डिसोल्यूशन है। ग्रेजुअल डिसोल्यूशन मतलब पीसमील डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैश। मई चौबीस में एक क्वेश्चन यहां से आया है और एक क्वेश्चन यहां से आया है। जनरली ये सेट होता है, जनरली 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 यहां से एक क्वेश्चन बनता है और एक क्वेश्चन यहां से बनेगा। अब अगर एडमिशन आ चुका है एग्जाम में, तो मेरी गट फीलिंग बोलती है कि ग्रेजुअल डिसोल्यूशन से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि ये आपके सिलेबस में नया आया है। आपको पता है ना, अभी मई चौबीस में पहली बार नए सिलेबस में पेपर हुआ, नए सिलेबस में कुछ नए चैप्टर जुड़े थे। कौन कौन से जुड़े थे पता है ना आपको? सिंगल एंट्री जुड़ा था, रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस जुड़ा था, बोनस एंड राइट इश्यू जुड़ा था, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप जुड़ा था। केवल इस नए सेक्शन से बयालीस मार्क्स का पेपर आया है, बयालीस मार्क्स का। तो अभी ये वाला पोर्शन पूछा जाना बाकी है, बहुत आसान है, इसमें कोई अकाउंट्स नहीं बनते हैं, एक स्टेटमेंट बनता है पांच छह कॉलम्स का और पैसे को बांटना रहता है। तो मेरा ऐसा मानना है कि यहां से एट मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अगर आपको पार्टनरशिप में बहुत अच्छा नहीं लगता है तो भी मैं आपको ये कहूंगा कि आप ग्रेजुअल डिसोल्यूशन को जरूर पढ़ के जाइएगा, यहां से क्वेश्चन बन जाता है। इसके अलावा रिटायरमेंट और डेथ में से कोई क्वेश्चन सितंबर चौबीस में आएगा, ऐसी मेरी गट फीलिंग बोलती है। सर बताएं कितना समय लगना चाहिए इसमें? तो बेसिक्स और गुडविल आपने ट्वेल्थ में बहुत मेहनत से पढ़े थे, तो ब्रशअप करने में दो घंटे में सारा काम हो जाएगा। I O C, I O D, interest on partners loan, goodwill की वो तीनों चारों मेथड है ना, average profit, super profit, annuity, capitalisation of profit, capitalisation of super profit, आसान है। तो दो से तीन घंटे आप यहाँ दे दो, एडमिशन में तीन घंटे, रिटायरमेंट में दो घंटे, डेथ में दो से तीन घंटे, डिसोल्यूशन नॉर्मल में आपके तीन घंटे और यहाँ पे तीन घंटे। तो मैं हायर साइड पे लूँ तो तीन, तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, पंद्रह और दो सत्रह, सेवनटीन टू ट्वेंटी आवर्स आप अपने फर्स्ट रिवीजन में यहाँ से दे सकते हैं। अगर आप पार्टनरशिप में कंफर्टेबल नहीं है तो फिर आपको यहाँ पे जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पे आपने जो पढ़ा था शायद उससे अभी आप बहुत ज़्यादा फैमिलियर ना हो। पार्टनरशिप ताज़ा ताज़ा है, आपने तीन तीन महीने पढ़ाई करी है उसकी, और पेपर का लेवल भी लगभग वही है जो आपने ट्वेल्थ में पढ़ा था। तो मेरे हिसाब से आप इसे फोकस कर सकते हैं। सिंगल एंट्री का क्वेश्चन एट मार्क्स का इस अटेम्प्ट में आया था, एन पी ओ बारह का आया था और फाइनल अकाउंट पाँच का आया था। फाइनल अकाउंट में मॉडल का क्वेश्चन आया था, मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बनाना है। एन पी ओ का क्वेश्चन मॉड्यूल का था, वो स्पोर्ट्स क्लब वाला, और सिंगल एंट्री का सबसे बेसिक क्वेश्चन आया था। तो सर अगर आपने यहाँ से टारगेट किया तो आप समझो पार्टनरशिप भी पच्चीस नंबर देके जाएगी, ये हो गए आपके पचानवे टू हंड्रेड मार्क्स। तो सर फिर फिर बाकी, अरे पेपर एक सौ पच्चीस का आता है ना भाई साहब, बोला तो है एक सौ पच्चीस का आता है। तो आप चाहें तो ये कुछ प्लानिंग कर सकते हैं। और जिसको तीन सौ प्लस चाहिए तो बेटा उसको तो सारे चैप्टर्स को करना पड़ेगा। आप लोगों के लिए मेरे पास कुछ है, अगर आप लोग खूब इंटरेस्ट दिखाते हैं, आपके अगर खूब सारे कमेंट्स मेरे पास आते हैं, उसी व्हाट्सएप नंबर पे अगर आप मुझे रिक्वेस्ट डालते हैं तो मैं आपको शेयर करूंगा ऐसा गजब खजाना, ऐसा गजब खजाना कि आपको मजा आ जाएगा। सर क्या है वो खजाना? तो मैंने past paper, R T P, mock test paper, इन सब का कंपाइलर बना रखा है। देखो मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे ये एन पी ओ का कंपाइलर है, तो एन पी ओ के कंपाइलर में मई अठारह आर टी पी क्या लिखा है, रिवीजन टेस्ट पेपर मई अठारह और मॉक पेपर मई बीस, ये क्वेश्चन, ये उसका वहीं के वहीं आंसर। फिर इसके बाद नवंबर अठारह आर टी पी, फिर उसके बाद मई उन्नीस आर टी पी, फिर उसके बाद नवंबर उन्नीस आर टी पी, सर नवंबर इक्कीस पास पेपर, सब कुछ एक जगह। किस किस चैप्टर का ध्यान से देखो, N P O, redemption of debenture, redemption of preference shares, B R S, bills of exchange, company account, final account, depreciation, C A foundation के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अरे आप एक बार मेरे साथ मेहनत तो करके देखो, एक बार आप मुझे ये ट्रस्ट दे दो। ये देखो मेरे पास एक एक चीज के लिए आपके पास सब कुछ है। कौन सा क्वेश्चन करना है, उस क्वेश्चन में कितना टाइम लगना चाहिए, एवरीथिंग I plan.
तो सर अगर आप लोगों को लगता है कि यार ये व्यक्ति आपकी सही में हेल्प कर सकता है, अगर आपको लगता है कि इस व्यक्ति पे भरोसा किया जा सकता है, अगर आपको लगता है कि हाँ अगर हम अच्छे से इनके द्वारा दिए गए इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर लें और हम आराम से सिक्सटी टू सेवेंटी मार्क्स लेकर आ सकते हैं, तो भैया अभी बोल रहा हूँ फॉलो कर लो, जैसे बोल रहा हूँ वैसे कर लो। मैं अपने पहले दिन क्लास में बोलता हूँ कि भैया मुझे सब लोग सबसे पहले तो ये बोलो कि sir we believe in you, we trust in you, आप जैसा बोलेंगे हम वैसा करेंगे, आपके ऊपर हमारे रिजल्ट की जिम्मेदारी है, आपको हमें पास कराना है, कराना ही पड़ेगा। और उसके बाद फिर ये व्यक्ति आपकी पास कराने में दिन और रात नहीं देखेगा और लग जाएगा। सारी चीजें मैं आपको करके दूंगा। अभी सितंबर अटेम्प्ट के लिए जिस सीरीज रिकॉर्ड कर रहे हैं, जबरदस्त जिस सीरीज बन रही है ऐसी कि उसमें अगर आपने वो चालीस घंटे दे दिए तो पूरा अकाउंट्स पूरा अकाउंट्स बेहतरीन हो जाता है। तो सर आपको बस केवल इतना करना है कि जुड़े रहना है। Vidhyoday का Vidhyoday का मैं शेयर कर दूंगा लिंक। Vidhyoday का एक व्हाट्सएप क्या बोलते हैं कम्युनिटी है, जहां पर हम लोग अपने ये सारे सारे बारीक बारीक चीज़ें, बड़ी छोटी छोटी चीज़ें, दस दस मिनट के पंद्रह पंद्रह मिनट के वीडियो बना बनाकर ट्रिक्स एंड सब चीज़ें देते हैं। अगर आपने उनको अच्छे से सुना, फॉलो किया, आप उस कम्युनिटी का हिस्सा बनते हैं। Vidhyoday के यूट्यूब चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो आपको इतनी सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। आप कभी कोशिश करिएगा एक बार Vidhyoday के यूट्यूब चैनल पे जो सब पड़ा है उसको एक बार देखिएगा। हम पिछले तीन साल से this series twenty days pledge ले रहे हैं और बच्चों के क्या प्यार मिलते हैं, पचास पचास हजार व्यूज पड़े हुए हैं। इस लेवल पे वो लेक्चर्स गए हैं। मैं एक मोटी मोटी बात आपको शेयर कर रहा हूं कि हमारे टारगेट क्या होंगे फॉर सितंबर एग्जामिनेशन। देखो मैं पहले बोल चुका हूं, लॉ और क्यू ए थोड़े से भारी पड़ते हैं, तो हमें यहाँ पे पास होना है। यहाँ पे अगर हमारा एवरेज पैंतालीस से पचास परसेंट भी आ जाता है तो हमें बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। हम साठ मार्क्स का टारगेट अकाउंट से करेंगे और करीबन साठ टू पैंसठ मार्क्स मिनिमम इको से करेंगे। तो अगर हम यहाँ से साठ से पैंसठ और यहाँ से भी साठ से पैंसठ ले आए तो एक सौ तीस नंबर सिर्फ ये दो सब्जेक्ट हमको देंगे और बचे हुए नब्बे ये हमको देगा। तो टोटल हमारे मिनिमम दो सौ बीस आते हैं। जिन लोगों को क्यों प्रॉब्लम है, मैं ऑलरेडी पूरा सेशन लेकर आऊंगा, लेकिन आपको मैं अभी हाल फिलहाल बता दूं, ये पिछले तेरह अटेम्प्टों का निचोड़ है। एल आर ट्वेंटी मार्क्स का आता है, तीन घटिया से चैप्टर है, जितने क्वेश्चन है हजार क्वेश्चन है कर डालो भाई, पास होना है ना, सी इंटर में आना है तो हजार क्वेश्चन है, हजार कर डालो, नहीं है तो मुझे बताओ मैं दूंगा आपको, हजार क्वेश्चन कर डालो। इस बीस में से सोलह चाहिए। मैथ्स में सिर्फ टाइम वैल्यू ऑफ मनी, पिछले अटेम्प्ट में अठारह मार्क्स का आया था, मिनिमम बारह, एवरेज पंद्रह मार्क्स का आता है। तो बीस का एल आर, पंद्रह का टाइम वैल्यू ऑफ मनी, पैंतीस नंबर तो ये हो गया भाई साहब। और टाइम वैल्यू मनी इसलिए भी पढ़ना है क्योंकि सीए इंटर में एफ एम और सीए फाइनल के एफ एम में टाइम वैल्यू ऑफ मनी वहां तक काम आएगा, तो टी वी एम अच्छा होना ही चाहिए। इसके अलावा स्टैट्स में आपने सी टी और एम ओ डी किया तो बारह मार्क्स, इंडेक्स नंबर और जोड़ दो तो पांच मिला के सत्रह हो गए। और इसके साथ साथ आपने एस डी डी कर लिया थियरी तो सेवन मार्क्स हो गए। प्रतीक सर ने मुझे बोला कि सर कोई भी बच्चा अगर सिर्फ इतना कर ले और इसको बार बार कर ले, इस पे पूरा फोकस कर ले, बाकी सब साइड में रख दे, पहले इन पे फोकस कर ले, इसको तीन तीन चार चार बार कर ले, तो इस उनसठ में से वो आराम से पचास और पैंतालीस के बीच में मार्क्स ले आएगा। मैं उन लोगों की बात कर रहा हूं भैया जिनको मैथ्स से डर लगता है, जिनके इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं था। मैं उनमें से एक व्यक्ति हूं भाई, मेरी मैथ्स के नाम से भट्टी थी, मुझे पता है, नहीं समझ में आता था, एक्स थीटा पता नहीं क्या क्या होता था। तो भाई साहब फिर उस केस में आपका फोकस ही होना चाहिए। सर लॉ में क्या डर लगता है, लिखने में नहीं बनता, लिखो ना, किसने रोका है। लॉ में क्या करोगे सर आप आप क्या करो, छोटी छोटी खुशियां इकट्ठी करो। आईसी से डर लगता है, मत देखो उसको, आप करो ना एल एल पी, कम से कम पांच से आठ का आएगा। करो ना पार्टनरशिप एक्ट, दस नंबर के लगभग आएगा। सोगा करो ना, सोगा आएगा कम से कम बारह से पंद्रह नंबर का कम से कम। फिर इसके अलावा अभी एक और नया चैप्टर जुड़ा है, मैं नाम भूल रहा हूं उसका, इंटरप्रिटेशन का कुछ शब्द है उसका, वो करो अच्छे से। आईसीए की अगर आठ यूनिट है तो क्या आठों टफ है? आप दिल पे हाथ रख के बोलो। इसमें से चार यूनिट ऐसी है जो बड़ी आसान है। ये आईसीए बाईस से तीस नंबर का आता है, तो ये चार यूनिट कम से कम पंद्रह की आएंगी, तो इन चार यूनिट को तो अच्छा करो। अगर ऐसे प्लान करोगे तो काम चलेगा, और अगर ऐसे करा तो मैं गारंटी दे रहा हूं बॉस, ये मेरा एक मिनिमम टारगेट होता है हर बच्चे के लिए कि पहले ये चाहिए, फिर ढाई सौ बोलना, फिर तीन सौ बोलना, सब कुछ दूंगा, लेकिन एक एक करके। पहले ये इंश्योर करो। अगर आप साठ नंबर यहां से लाते हैं, पैंसठ यहां से लाते हैं एक सौ पच्चीस, पचास यहां से लाते हैं एक सौ पचहत्तर, और यहां से पचास लाते हैं तो दो सौ पच्चीस होता है। और दो सौ पच्चीस अगर आप ला रहे हैं तो आप बड़े प्रेम से सी इंटर में आ रहे हैं, कोई रोकने वाला नहीं है। लेकिन अगर आप सब समेटने गए, समझ लेना अच्छे से, अगर आप सब समेटने गए तो यहां से भी जाओगे और कहीं के नहीं रहोगे। तो मर्जी आपकी है। आपको अगर मेरा ये पूरा प्रयास जेन्युइन लगता है, आपको लगता है कि हाँ यार कुछ ऐसा मिला है जिसको फॉलो करके हम बहुत आराम से हमारे इस पेपर को निकाल लेंगे, तो आप लोगों का एप्रिसिएशन चाहिए ही चाहिए। वही तो चाहिए आप लोगों से कि आप लोग पसंद करें, आप लोग अप्रिशिएट करें, हमारा मनोबल बढ़ाएं।
तो आपको इतनी सपोर्ट, इतने स्टफ, इतना सहायता Vidhyoday करेगा कि आपको सितंबर में सीए फाउंडेशन निकलवा के रहेगा। ये मेरा आपके लिए वचन है। तो भैया रिप्लाई चाहिए आप लोगों का। अगर आपको इस सेशन ने कुछ भी वैल्यू ऐड की है, आपको लगता है कि हाँ आज जो डर लगता था, पता नहीं एक बहुत डर बैठा हुआ था अंदर से, वो आज कुछ रिलीज हुआ है। आज आपको अंदर से अगर ऐसा लगता है कि हाँ यार फाउंडेशन निकाल तो सकते हैं अभी भी, और आप समझो यहाँ से नब्बे दिन आपके पास, अगर आपने अगले नब्बे दिन दस दस घंटे अपनी लाइफ की पढ़ाई को दे दिए तो you are having nine hundred hours. Nine hundred hours divide by चार सब्जेक्ट किए तो हर सब्जेक्ट के लिए दो सौ पच्चीस घंटे हैं। मैंने अभी आपको गिनाया था पैंसठ से सत्तर घंटे में आपका अकाउंट्स का एक रिवीजन हो रहा था पचहत्तर नंबर का। तीन रिवीजन हो जाते हैं, जबकि एक रूल बोलता है पहला रिवीजन अगर पचहत्तर घंटे में हो रहा है तो दूसरा पैंतालीस में होगा, दूसरा पैंतालीस में हुआ तो तीसरा तीस घंटे में होगा। तो तीन रिवीजन आपके कुल मिला के डेढ़ सौ घंटे में हो जाएंगे। उसके बाद भी आपके पास पचहत्तर घंटे और बचेंगे। आप उस पचहत्तर घंटे में पच्चीस नंबर और उठा लेना और उसको दो बार रिवाइज कर लेना। आपकी गिरी गिरी हालत में अकाउंट्स अकाउंट्स में सेवेंटी के आसपास आएंगे। तो मालिक अगर आपको ये स्ट्रेटेजी प्लानिंग समझ में आई तो एप्रिसिएशन चाहिए। एप्रिसिएशन आता है तो अच्छा लगता है। हम उतनी ही मेहनत करके पेपर नंबर टू लॉ के लिए आपको लेकर आएंगे, उसके बाद फिर क्यूए के लिए लेकर आएंगे दो दो दिन के गैप से, क्योंकि आज का पेपर हाथ में आने के बाद ज़्यादा क्लैरिटी आ पाएगी कि पेपर का पैटर्न क्या रहेगा, कैसे क्वेश्चंस आएंगे, तो हम आपके लिए ज़्यादा अच्छी स्ट्रेटेजी बना के दे पाएंगे। So thank you so much, आपने इतने प्रेम से हमें सुना, छोटी बात नहीं है। पचास मिनट किसी अनजान व्यक्ति को सुनना आज के समय में, जब आप तीन सेकंड में रील स्वाइप कर देते हैं, दस सेकंड के बाद वीडियो हट जाता है, ऐसे में अगर आप किसी को पचास मिनट सुन रहे हैं तो मतलब आपको आपको उस पचास मिनट में कुछ वैल्यू एडिशन हुआ है। अगेन एक बार एप्रिसिएशन चाहिए, लाइक चाहिए, कमेंट चाहिए, व्हाट्सएप के उस नंबर पे आपकी एप्रिसिएशन चाहिए। अगर आपको मेरे वो कंपाइलर चाहिए, R T P, pass paper, M T P का वो कंपाइलेशन, तो बिल्कुल मुझे उसी नंबर पर व्हाट्सएप पर रिप्लाई करें, मैं आपको वो भी जल्दी प्रोवाइड करूंगा। Thank you so much, bye bye, love you and take care. Bye bye बच्चों।